डियर स्टूडेंट, आज का टॉपिक है आरसी पैरेलल और RC series circuit. तो इसमें मुझे कंप्लीट करना है कि इसका phasor diagram, waveform, circuit diagram. तो आपका पहला पॉइंट क्या होगा इसमें? पहला पॉइंट, ऐसा सर्किट, ऐसा सर्किट जिसमें रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस और, और कैपेसिटेंस पैरेलल में कनेक्ट हो, पैरेलल में कनेक्ट हो तो parallel series circuit कहलाता है। दूसरा, इसमें ऐसा सर्किट जिसमें रेजिस्टेंस और कैपेसिटेंस सीरीज में कनेक्ट हो, सीरीज में कनेक्ट हो तो RC series circuit कहलाता है। दूसरा पॉइंट, रेजिस्टेंस में पहले ही पढ़ चुके हैं, रेजिस्टेंस में करंट और वोल्टेज, वोल्टेज और करंट किस में रहती हैं? समान कला में, यही इसमें समान कला में। दूसरा, इंडक कैपेसिटेंस में, कैपेसिटेंस में, कैपेसिटेंस में करंट क्या करती है? करंट, करंट वोल्टेज से, वोल्टेज से 90 डिग्री लीड करती है, या अगर लीड कर रही है तो करंट वोल्टेज से 90 डिग्री लीड कर रही है तो वोल्टेज करंट से क्या कर रहा होगा? वोल्टेज करंट से 90 डिग्री लैग करता है। ये हमेशा याद रखना, अगर लैग और लीड, लीड समझ में आ गया तो आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है आगे, ठीक है। तो ये क्या रहता है, करंट कैपेसिटेंस में करंट क्या करती है, 90 डिग्री लीड करती है और वोल्टेज 90 डिग्री लैग करता है, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद हम देखने वाले हैं इसका फेजर डायग्राम। तो फेजर डायग्राम उससे पहले अगर इसमें देखोगे तो इसमें क्या मिल रही है आपको, I S बराबर कितनी होगी, I R बराबर आई सी, ठीक है। और वोल्टेज कितना होगा, बी एस बराबर, बी एस बराबर B R plus J B C, ठीक है। ऐसे इसमें कितना होगा, बी सी, बी एस बराबर, बी एस बराबर कितना होगा, बी आर बराबर बी सी, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज क्या रहता है, समान, और इसमें करंट क्या रहेगी, अगर यहाँ के सी एल लगाओगे तो के सी एल कितना लगने वाला, I S बराबर कितना होगा, I R plus J I C, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। तो उसके बाद हम देखते हैं इसका फेजर डायग्राम, ठीक है, इतना इक्वेशन। तो अगर इसका फेजर डायग्राम देखोगे, फेजर डायग्राम, तो फेजर डायग्राम रेफरेंस क्या है कि वोल्टेज इसमें क्या है, सेम, तो वोल्टेज क्या आ गया, ये reference, voltage reference, voltage reference और रजिस्टिव लोड है, तो रजिस्टिव लोड में क्या रहता है आपका, करंट और वोल्टेज किस में रहते हैं, इन फेज में। तो ये क्या मिलेगी आपको, I R, ठीक है, क्या मिलेगी, I R, तो I R. और अगर कैपेसिटेंस लगा हो, कैपेसिटेंस लगा हो तो करंट क्या रहती है आपकी, 90 डिग्री क्या करती है आपकी, लीड करती है, 90 डिग्री क्या करती है, लीड करती है।
90 डिग्री कैपेसिटेंस में क्या करती है आपकी, लीड करती है। तो यहाँ से मैं 90 डिग्री क्या कराने वाला हूँ इसे, लीड। ये क्या रहेगी आपकी आई सी। तो यहाँ जब इस पर रियल इमेजिनरी एक्सिस पर शिफ्ट हुई है तो ये कितनी आ जाएगी, जे आई सी। कितनी आ जाएगी, जे आई सी। तो इसके अगर पैरेलल देखोगे तो कितना मिलने वाला है आपको, ये रिजल्टेंट करंट। तो रिजल्टेंट करंट ये कितनी रहेगी आपकी, आई सी। ये इसका क्या है, फेजर डायग्राम, ये पावर फैक्टर। तो ये रहता है आपका फेजर डायग्राम। तो फेजर डायग्राम में अगर इसकी वेवफॉर्म देखोगे तो वेवफॉर्म क्या मिलने वाली है, ये वोल्टेज के अक्रॉस की, रेजिस्टेंस के अक्रॉस की वेवफॉर्म है, किसकी, करंट की। ये किसकी आपकी, करंट की, I R की। तो आई सी की वेवफॉर्म कितनी मिलने वाली है, 90 डिग्री क्या करेगी आपकी, लीड करेगी। तो 90 डिग्री लीड करेगी तो कुछ इस तरीके से आएगी, ये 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 रहेगी आपकी आई सी की, ठीक है। तो ये फेजर डायग्राम और वेवफॉर्म। तो इसके अगर पैरेलल थ्योरम, ये इसका पाइथागोरस प्रमेय से लगाओगे तो आई सी बराबर कितना मिलने वाला, आई सी बराबर, चलिए उससे पहले इसका भी देखते हैं। इसका फेजर डायग्राम देखोगे तो इसके में करंट क्या है, सेम है, करंट क्या है, सेम। तो इसमें रेफरेंस क्या रखने वाले हो आपको, करंट को। तो करंट कितनी मिलेगी आपको, I S. कितनी, I S. यहाँ कितनी होगी आपकी, ये बी आर, ठीक है। ये ये रेजिस्टेंस में वोल्टेज और करंट क्या रहता है, सेम रहता है। तो वोल्टेज कितना रहेगा इन फेज में, तो ये रहा। और अगर करंट इसमें करंट लीड करती है, करंट लीड करती है किससे, वोल्टेज से। तो वोल्टेज क्या करेगा, वोल्टेज करंट से, करंट से लैग करेगा, कितना, 90 डिग्री। तो इसे क्या करा देंगे हम, लैग करा देंगे, कितना, बी एल। ये मैंने लैग करा दिया, तो ये कितना मिलेगा, ये phi angle, phi angle, phi angle कितना होगा ये बी एल। और अगर इसकी भी अगर वेवफॉर्म देखोगे तो वेवफॉर्म कितनी मिलने वाली है आपको, देखो ये वोल्टेज की वेवफॉर्म होगी जीरो से स्टार्ट होगी, क्योंकि करंट की और वोल्टेज की किसके लिए आएगी, रेजिस्टेंस के लिए। तो रेजिस्टेंस के लिए कितनी होगी आपकी, ये बी आर. तो अब इसकी इंडक्टेंस कैपेसिटेंस के अक्रॉस वोल्टेज देखोगे तो कितना मिलने वाला, 90 डिग्री लैग करेगा, कहाँ से, पीछे से, कुछ ये ये 90 डिग्री क्या करने वाला, थोड़ी सी चेंज हो गई है, सही कर लेना। ये कितना होगा 90 डिग्री, ये 90 डिग्री और ये पाई और जीरो, ठीक है। ये कितना रहेगा, ये इसकी वेव फॉर्म। तो इसका हम आ, क्या देखने वाले हैं आप, ये वेव फॉर्म कंप्लीट हो गया। इसके बाद देखने वाले हैं इसका इम्पीडेंस कितना मिलेगा हमें। तो इम्पीडेंस इसमें सीरीज़ में देखते हैं, सीरीज़ में कितना मिलेगा आपको, ये आपका सोर्स तो कितना मिलेगा बी एस बराबर रूट में पाइथागोरस फिर में लगाओ तो कितनी होगी B R square plus B C, कितना बी सी का होल स्क्वायर। तो ये कितनी मिलने वाली है, बी एस बराबर रख दो I into R, I into R का होल स्क्वायर प्लस आई और इसकी जगह क्या रख दो एक्स सी, ये कितना आ जाएगा एक्स सी का होल स्क्वायर। तो आई कॉमन ले लो, तो आई कॉमन लेने के बाद कितना बचेगा R square plus X C का होल स्क्वायर, ये कितना आ जाएगा B upon I R square plus X C. तो जेड बराबर आपको कितना मिलने वाला है, ये कितना होगा आर, बी अपॉन आई क्या होता है आर, और AC circuit में जेड कितना होगा R square plus X C का होल स्क्वायर। ये क्या होगा आपका इम्पीडेंस। किसी भी RC circuit का इम्पीडेंस कितना मिलने वाला है आपको R square plus X square. Direct formula लगाओ, सीरीज है तो आपका R square plus X square. Parallel का देखते हैं तो पैरेलल का कितना होगा, पाइथागोरस प्रमेय लगाओ तो पाइथागोरस प्रमेय लगाओगे तो कितना होगा I S, I S बराबर I R square plus I C square, ठीक है। तो इसकी जगह इसकी वैल्यू रख दो बी अपॉन आई बराबर कितना होता है, आई बराबर रख दो बी अपॉन आर का whole square plus B upon X C का होल स्क्वायर। तो बी कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा रूट में वन अपॉन आर का whole square plus one upon X C का होल स्क्वायर। तो कितना मिलने वाला है आपको, ये आ जाएगा आपका I S बराबर बी। तो इसे क्या क्या लिखने वाले हो आप, एक्स सी का होल स्क्वायर प्लस एलसीएम ले लिया आर सी आर का होल स्क्वायर, यहाँ रूट में आर और एक्स सी का होल स्क्वायर, ये कितना होता है वन अपॉन जेड, और कितना मिलेगा आपको, कितना मिलेगा, इसे क्या लिख सकते हो आप one upon R into X C root में एक्स सी का होल स्क्वायर प्लस आर का होल स्क्वायर। तो इसे डायरेक्ट जेड बराबर क्या लिख दोगे आप, जेड बराबर इसे लिख दोगे R into X C upon X C plus R का होल स्क्वायर, ये जेड इम्पीडेंस। तो मेरे पास जेड इम्पीडेंस मिल गया। और पावर फैक्टर देखोगे तो पावर फैक्टर कितना मिलने वाला, पावर फैक्टर मिलेगा आपको टेन फाई, लंब बटे आधार होता है, लंब ये और आधार ये, तो लंब कितना होता है B A B C upon B R, तो फाई बराबर कितना मिलेगा आपको, tan inverse, tan inverse B C upon B C upon B C upon B R, ये आपका पावर फैक्टर, कितना पावर फैक्टर, ठीक है। अगर इसका इसी के देखो, इसका अगर फेजर डायग्राम बनाओ, इम्पिडेंस का फेजर डायग्राम, ये मैं ड्रॉ करता हूँ, साफ करता हूँ, तो कितना मिलेगा, अगर इसका फेजर डायग्राम बिल्कुल सेम उसकी तरह है ना, वोल्टेज की तरह, तो इसका अगर फेजर डायग्राम देखोगे उसकी इक्वेशन कितनी थी, बी एस बराबर B R square plus B C square, तो उसकी फेजर डायग्राम ये था बी के लिए, और जेड के लिए इम्पिडेंस डायग्राम, इम्पिडेंस डायग्राम देखेंगे तो हम इम्पिडेंस डायग्राम कितना मिलेगा आपको, ये रहेगा आपका एक्स सी, ये एक्स सी, और ये कितना रहेगा आपका, ये रहेगा आपका आर, कितना रहेगा आर, और ये एंगल कित-, ये कितना रहेगा टोटल, और कितना फाई, ठीक है। और इसका अगर, अ, पावर फैक्टर, अ, फेज एंगल या पावर फैक्टर एंगल देखोगे तो कितना आएगा, X C upon R, X C upon R, तो कितना मिलेगा फाई बराबर tan inverse, tan inverse X C upon R, ये पावर फैक्टर। तो हमारा क्या क्या कंप्लीट हुआ कि पैरेलल के लिए, पैरेलल के लिए, पैरेलल के लिए अगर हम I Z निकालते थे तो जेड कितना आया था आपका, जेड आया था आपका, जेड था R into X C root में R square plus X square, ये आपका। और सीरीज़ के लिए क्या था, सीरीज़ के लिए था आपका जेड बराबर R square plus, plus X C का होल स्क्वायर। और पावर फैक्टर, पावर फैक्टर कितना था आपका, फेज एंगल कितना आया था आपका सीरीज़ के लिए, tan inverse, tan inverse X C upon R, ये फेज एंगल। तो ये कंप्लीट, अ, हो गया सीरीज और पैरेलल, सीरीज और पैरेलल आर, ठीक है, RC series और पैरेलल।